आजकल मैं सुन रहा हूं कि बहुत लोग ये विरोध कर रहे हैं कि पहले तो व्यवधान डालते रहे, Ram Mandir बना सकते थे जब से देश आजाद हुआ। वैसे तो ये संघर्ष 500 सालों से अधिक का चल रहा है, लेकिन कोई भी पार्टी, अधिकतर तो कांग्रेस पार्टी रही सत्ता में, 60 वर्षों में हमेशा Ram Mandir के प्रति व्यवधान ही पैदा किया और हमेशा कह दिया कि भाई राम का तो कोई अस्तित्व ही नहीं है। आज कह रहे हैं कि मोदी श्रेय क्यों ले रहे हैं? अरे भाई, माननीय न्यायालयों का मैं सम्मान करता हूं, लेकिन माननीय उच्चतम न्यायालय तो तब भी थी और तब आदेश क्यों नहीं दे दिया, तब फैसला क्यों नहीं दे दिया? क्योंकि जो शासन सत्ता होती है, शासन सत्ता का बहुत प्रभाव पड़ता है। अगर शासन सत्ता सकारात्मक है तो जो न्याय प्रणाली होती है वो ही वो भी सकारात्मक रूप से कार्य करती है। कहीं ना कहीं हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री महाराज जी माननीय Yogi जी और प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी का इसमें बहुत बड़ा योगदान है। आंदोलनों में तो योगदान है ही, शासन सत्ता में आने के बाद भी ये बहुत बड़ा योगदान है। बहुत लोग कह रहे हैं कि मैं जाऊंगा नहीं प्राण प्रतिष्ठा में। अरे ये प्रभु श्री राम सबके हैं, अखिल कोटि ब्रह्मांड नायक, कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम सर्व समर्थ जगन नियंता जगदाधार आनंद कंद श्री राघवेंद्र सरकार प्रभु श्री रामचंद्र जी का प्राण प्रतिष्ठा और राज्याभिषेक होने जा रहा है। काकभुशुंडी जी ने गरुड़ जी से कहा कि सुनु खगपति यह कथा पावनी, त्रिविध ताप भव भय दावनी। अगर कोई राम के राज्याभिषेक की कथा भी सुन ले, सामने होना तो बहुत बड़ी बात है, कथा भी सुन ले कि प्रभु श्री राम कैसे राज सिंहासन पर बैठे, कैसे प्रतिष्ठित हुए, तो त्रिविध ताप भव भय दावनी, तीनों प्रकार के आदि दैविक, आदि भौतिक और आध्यात्मिक, तीनों प्रकार के ताप नष्ट हो जाते हैं। यहां तक कि जन्म मरण का भय भी समाप्त हो जाता है। इतनी ये पवित्र कथा है भगवान की। और आज वो सौभाग्य आया है 22 जनवरी सन 2024 को कि जब स्वयं प्रभु श्री राम अपने गर्भगृह में सिंहासन पर विराजमान होने जा रहे हैं। इसलिए पूरे भारतवर्ष में मैं अध्यात्म गुरु महामंडलेश्वर स्वामी कृष्णानंद संपूर्ण सनातनी हिंदुओं को, भारतवासियों को और विश्व में जितने भी सनातनी हिंदू रह रहे हैं सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं दे रहा हूं कि ये आज <clears throat> 22 जनवरी से राम राज्य का शुभारंभ होने जा रहा है। जैसे त्रेता युग में जिस समय प्रभु श्री राम राज सिंहासन पर बैठे थे, राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित भय गए सब शोका, त्रैलोका हर्षित भय, तीनों लोक प्रसन्न हो गए थे, सभी शोक मुक्त हो गए थे। इसलिए अरे विधर्मियों, अरे जो भगवान को नहीं मानते हैं, ऐसे नास्तिकों, अब सुधर जाओ, समय आ गया है अपना कल्याण करने का। इस समय बैर भाव का परित्याग कर दो, क्योंकि प्रभु श्री राम जब राज सिंहासन पर बैठे थे तो बैर न कर काहूसन कोई, राम प्रताप विषमता खोई। राम राज्य जब प्रारंभ हुआ था तो सारे यानी सिंह और गाय एक घाट पर पानी पीते थे। इसीलिए मैं सभी विधर्मियों को, मैं सभी नास्तिकों से ये निवेदन करता हूं कि सभी लोग हर्षोल्लास के साथ प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में उपस्थित हों और अपने जीवन को धन्य करें, क्योंकि ये ऐतिहासिक क्षण है, ऐसा क्षण फिर जीवन में कभी मिलने वाला नहीं है। जय श्री राम। जय श्री राम। हम सभी सनातनी हिंदुओं के लिए बड़े गौरव की बात है कि 22 जनवरी सन 2024 को अयोध्या में जहां पर भगवान श्री राम का गर्भगृह है, उस गर्भगृह में जहां पर त्रेता युग में भगवान श्री राम मां कौशल्या के सामने अवतरित हुए थे, उसी जगह पर 500 वर्ष से अधिक समय बीत जाने के बाद ऐसा सुअवसर आया है कि वहां पर प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव होने जा रहा है, प्राण प्रतिष्ठा समारोह होने जा रहा है। संसार के जितने भी आनंद के अवसर होते हैं उनको सबको उत्सव कहते हैं। जैसे विवाहोत्सव है, जन्मोत्सव है, दीपोत्सव है, होलिकोत्सव है, लेकिन जहां पर भगवान की कथा हो, भगवान की प्राण प्रतिष्ठा हो, तो उसको महोत्सव कहते हैं। श्रीमद् भागवत महापुराण में आया है कि तदेव रम्यम रुचिरम नवम नवम तदेव शश्वन मनसो महोत्सवम तदेव शोकार्णव शोषणम नृणाम यदुत्तम श्लोक यशो नुगीयते। आज बड़े सौभाग्य की बात है, मैं सभी सनातनी हिंदुओं का आवाहन करता हूं कि सभी लोग 22 जनवरी सन 2024 को अपने अपने घरों में रह करके, अपने पड़ोस के मंदिरों में, अवधपुरी का मंदिर, राम जन्मभूमि का मंदिर समझ करके 5 दीपक अथवा 11 दीपक जला करके हर्षोल्लास के साथ इस महोत्सव को मनाए। मैं अध्यात्म गुरु महामंडलेश्वर सभी का पुनः आह्वान करता हूं, 22 जनवरी, 22 जनवरी को 11 दीपक देशी घी के जला करके प्रभु श्री राम के प्रति अपनी भक्ति को, अपने भाव को समर्पित करो।
आज बहुत से विपक्षी पार्टी के लोग कहते हैं कि मोदी जी के द्वारा प्राण प्रतिष्ठा समारोह क्यों किया जा रहा है, मोदी प्राण प्रतिष्ठा में क्यों जाएंगे, मोदी को नहीं जाना चाहिए, मोदी की जाति नीची है। अरे जाति से क्या मतलब, मोदी सनातनी हिंदू हैं, कोई जाति से मतलब नहीं होता है। सनातन हिंदू का मतलब है जिसके कर्म वैदिक हैं, शास्त्रीय हैं, वो पूजनीय है। दूसरी बात कि राजा जो होता है, हमारे शास्त्र कहते हैं कि सर्ववेदमयो विप्रः सर्वदेवमयो नृपः, राजा में सभी देवता निवास करते हैं, इसलिए राजा पूजनीय होता है। राजा की कोई जाति नहीं होती है, राजा ईश्वर के रूप में होता है। और आज माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा जो इस राम जन्मभूमि आंदोलन में बड़े सक्रिय रूप से जिनकी भूमिका रही है, ऐसे माननीय प्रधानमंत्री के पद पर वो आसीन हैं और उनके द्वारा उनके हाथों से प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, ये बड़े सौभाग्य की बात है। और उन्होंने नासिक में जाकर के ये जो घोषणा की है कि मैं यम नियम का पालन करूंगा। देखो, यम नियम के पालन करना, क्योंकि मूर्ति में प्राण प्रतिष्ठा करने से पहले हमारे शास्त्र कहते हैं कि देवो भूत्वा देवम यजेत, कि देवता की पूजा देवता बन करके की जाती है। बताइए कौन ऐसा ब्राह्मण वहां उपस्थित हो रहा है, कौन ऐसा व्यक्ति है कि जो इतनी साधना करने के बाद वहां उपस्थित हो। ये मैं बहुत बहुत साधुवाद देता हूं, बहुत बहुत बधाई देता हूं, बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं माननीय प्रधानमंत्री जी को कि वो प्रधानमंत्री जी मोदी जी साक्षात राजर्षि हैं। यम नियम जो हमारे अष्टांग योग में बताए गए हैं, इनका बड़ा महत्व है। बगैर यम नियम के कोई भी सिद्धि नहीं होती है, कोई भी साधना नहीं की जा सकती है, कोई भी उपासना सफल नहीं होती है। यम का मतलब क्या होता है कि अहिंसा सत्यास्तेय ब्रह्मचर्य परिग्रह यमा, ये पांच यम होते हैं। कौन कौन से? अहिंसा का पालन करना, अहिंसा किसी का मन नहीं दुखाना है, किसी की हत्या नहीं करनी है। मनसा वाचा कर्मणा, मन से भी अहिंसक हो, वाणी से भी, कर्म से भी, ऐसे सत्य का पालन करने वाला, अहिंसा का पालन करने वाला, तप करने वाला, ब्रह्मचर्य करने वाला, संग्रह का परित्याग करने वाला, ये पांच यम होते हैं। तो मोदी जी ने जो घोषणा की मैं यम नियम का पालन करूंगा। नियम क्या होते हैं कि शौच संतोष तपः स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधानानि नियम।
ये पांच नियम होते हैं। शौच, पवित्रता, बाहर की भी पवित्रता हो, अंदर की मन की भी पवित्रता हो, है? संतोष हो, तप हो, धर्म, धर्म का पालन करने के लिए कष्ट सहन करने की क्षमता हो, स्वाध्याय हो, ईश्वर के प्रति निवेदन हो, ईश्वर के प्रति समर्पण हो, ये नियम के अंतर्गत आता है। इसलिए माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी बहुत ही वंदनीय हैं, प्रशंसनीय हैं जो आज ये करने जा रहे हैं। जिस समय प्रभु श्री राम का राज्याभिषेक होने जा रहा था, उस समय गुरु वशिष्ठ स्वयं चल करके राम जी के पास गए थे और राम जी से कहा कि राम करहु सब संयम आजू। अरे हे राम, आज आप सभी संयम नियम संयम यम नियम का पालन करिए। क्यों? राम करहु सब संयम आजू और जौ विधि कुशल निवाहई काजू, जिससे विधाता इस कार्य का कुशलता पूर्वक निर्वाह कर दे, कुशलता पूर्वक ये कार्य संपादित हो जाए, क्योंकि राम का राज्याभिषेक होने जा रहा है। राम का राज्याभिषेक, राज सिंहासन पर बैठने जा रहे हैं, राम राज्य का शुभारंभ होने जा रहा है, ये कोई छोटी मोटी चीज नहीं है। और इसलिए आज मोदी जी ने बड़ा ही प्रशंसनीय कार्य किया है। मैं अध्यात्म गुरु महामंडलेश्वर स्वामी कृष्णानंद पुनः पुनः बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि हमारे ऐसे राजर्षि प्रधानमंत्री मोदी जी को भगवान शक्ति प्रदान करें और वो दिव्य होकर के आ, उन उस परम दिव्य सत्ता को वहां पर प्रभु श्री राम को अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा करके उनको राज सिंहासन पर स्थापित करें। जय श्री राम।